तो देखो भाई लोग, कुछ ऐसे फोन होते हैं जो भाई लिटरली ना ऐसा रिकमेंडेशन करने में ऐसा कोई हिचक नहीं होती और बोलते ना कि हाँ भाई यही फोन है जो बेस्ट है। सो ऐसा ही फोन था लास्ट ईयर का iQOO Neo 6, जो 30,000 के अंदर भाई काफी ज्यादा तगड़ी तबाही मचाता था। मतलब लिटरली हम उसको ना कैमरा के लिए हो गया, परफॉर्मेंस के लिए हो गया, डिस्प्ले के लिए हो गया, ओवरऑल एक बैलेंस और परफेक्ट फोन कहते थे 30,000 रुपीज के अंदर, और हर एक को आराम से रेकमेंड कर देते थे। भाई बीच में तो 25 से 26,000 के ऑफर में भी देखने मिल गया था। तो यहां पर आज है ना उसका जो नया सक्सेसर बहुत ही जल्दी इंडिया के अंदर लॉन्च होने वाला है, जो फैब 16 पर बेसिकली लॉन्च होगा। और यस, अगर आप लोगों ने सही तरीके से गैस कर लिया है तो भाई वो है यहां पर iQOO Neo 7। और देखो ये जो फोन है ना हमारे पास जो है ना वो iQOO neo 7 SE है। और यस, आप लोग समझ गए, ये फोन हम लोग ने इंपोर्ट करा है बाहर से ताकि आप लोगों को पहले ही सारी बातें बता दी जाए। और ये भाई जैसे देख रहे हो ना बॉक्स खुला हुआ है तो मैं यूज कर रहा हूं, और मेरी एक्साइटमेंट लेवल आप मेरी स्माइल देख के ही आराम से समझ सकते हो। तो ये जो Neo 7 SE है ना, यही जैसे मैंने कहा वापस रिपीट करता हूं, इंडिया के अंदर Neo 7 बनकर आएगा। और ये जो भाई साहब हम लोग ने इंपोर्ट किया है ना, इसकी जो प्राइसिंग मुझे पड़ी है 26-27,000 तक आराम से पड़ गया था। और जहां तक मैं बोलूंगा ना, ये फोन अंडर 30,000 फिर से आ जाएगा ना, लिटरली बहुत अच्छी किलर परफॉर्मेंस आप लोगों को इस प्राइस सेगमेंट में शायद से कोई और ऑफर ना करे मेरे हिसाब से। हाँ, एक फोन और है जो आ सकता है, जो Redmi K60e है, सेम प्रोसेसर Dimensity 8200, but उसका एक कंपैरिजन, एक डिटेल चीज है ना आप लोगों को मैं आगे समझा दूंगा कि वो फोन साइज से इतना ज्यादा किलर नहीं हो सकता जितना ये हो सकता है परफॉर्मेंस को लेकर। ये आ चुका है पहला डब्बा बाहर, यहाँ पर हमारा फोन रखा गया है जो आगे दिखाता हूँ। Transparent case cover, paper work, type A to type C charging cable आती है, 120 वॉट का तगड़ा वाला फास्ट चार्जर। तो यहाँ पर लास्ट जनरेशन से इसमें हमें चार्जिंग में इंप्रूवमेंट देखने मिल गया। ये आ चुका है iQOO Neo 7 जो इंडिया में हम लोग को एज it is देखने मिलेगा। Neo 7 के बाजू में देखोगे तो OS भी लिखा हुआ है, तो यस OS हमको मिल जाता है। और साइड का जो फ्रेम है प्लास्टिक ही है, यहाँ पर भी स्पीकर ग्रिल है, 2 सिम कार्ड लगा सकते हो। और रही बात यहाँ पर एक IR blaster और सेकेंडरी माइक है नॉइस कैंसिलेशन के लिए, सिंगल पंच होल कैमरा और नीचे के बेजल्स वगैरह भी नॉर्मली एकदम छोटे देखने मिल जाते हैं। लास्ट ईयर का जो Neo 6 था एज it is design में यहाँ पर ये हमारे सामने Neo 7 भी देखने मिलेगा। वीडियो पसंद आएगी तो Like Share Subscribe कर लेना और साथ में Comment कर लेना। भाई Neo 7 है, 7 नंबर है, तो इसका मतलब इस बार इस वीडियो पे भाई मैं 700 Comment बोल रहा हूं, आप लोग करोगे अपने प्यार से तो भाई मैं सभी 700 कमेंट्स को हार्ट दूंगा। तो फटाफट गाइस Comment कर लेना ताकि आप लोगों के जो मैं Comment पढ़ूंगा, आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे तो उनको जब मैं कंपैरिजन वीडियो बनाऊंगा Neo 6 के साथ में तो वहां पर उनको मैं इंक्लूड करूंगा। तो भाई फोन को हाथ में पकड़ने पे एक बार भी ऐसा फील नहीं हुआ कि ओवरवेट है, एकदम प्रॉपरली इन हैंड फीलिंग बैठता है। जैसा लास्ट ईयर का Neo 6 बैठ रहा था, आराम से हाथों में एकदम कंफर्टेबल रहता है। इसमें ना फिंगरप्रिंट के स्मजेस नहीं आते हैं। और इस बार हमें इसमें फ्लैट डिस्प्ले देखने मिल रही है, कर्व डिस्प्ले नहीं है। पर भाई कर्व डिस्प्ले के कुछ नुकसान है और फ्लैट डिस्प्ले के भी कुछ फायदे नुकसान है, तो दोनों की ऐसे डिबेटेबल बातें हो जाएगी, तो यहाँ पर आपका पर्सनल चॉइस है। इसमें आया हुआ है डायमेंसिटी 8200 का प्रोसेसर जो 4 nm वाला प्रोसेसर है। UFS 3.1 की स्टोरेज है जिसकी रीड एंड राइट की स्पीड अपने हिसाब से काफी ज्यादा सही निकल कर आती है। 888 प्लस के जो AnTuTu benchmark के स्कोर आते हैं ना, तो सेम यहाँ पर डायमेंसिटी 8200 का जो स्कोर है समवेयर उसी के आसपास मिल जाता है। तो मैंने जब इसका स्कोर निकाला था ना तो 8.5 लाख का AnTuTu benchmark score देखने मिला था। और अगर आप इसे कंपेयर करते हो लास्ट ईयर के Neo 6 से तो आपको काफी ज्यादा बड़ा जंप देखने मिलेगा, क्योंकि लास्ट ईयर में था Snapdragon 870। CPU throttle test करके देखा तो वहां पर भी मेरे हिसाब से जो नंबर आया ना CPU throttle को लेकर 82-83% के आसपास था, बट जो एवरेज और मैक्स जिप स्कोर थे वो भी काफी ज्यादा तगड़े निकल कर आते हैं भाई। बाकी Geekbench 5 के भी सिंगल एंड मल्टी कोर भी आराम से मस्त तरीके से लास्ट जनरेशन से इंप्रूव देखने मिलते हैं। अगर आप लोगों को Neo 6 और Neo 7 का एक डिटेल कंपैरिजन वीडियो देखना है ना, जैसे मैंने कहा 700 प्लस कमेंट कर देना और मैं आपके सारे कमेंट रीड करके उस हिसाब से मैं देखूंगा कितने ज्यादा लोग एक्साइटेड है। इस बार है 5000 mAh की बैटरी और चार्जर 120 what का है। प्रॉपर 40 मिनट के अंदर पूरा फोन 100% चार्ज हो जाता है। और रही बात गेमिंग परफॉर्मेंस वगैरह को लेकर, तो भाई BGMI मैंने डाल के देखा, बट वहां पर हमें स्मूथ पर 60 FPS यानी कि एक्सट्रीम मिलता है। बाकी अदर ग्राफिक्स पे भाई हमको 40 FPS मिल रहा है। तो जहां तक मुझे लगता है इंडिया में गेम अवेलेबल नहीं है, तो that's why ये रीजन हो सकता है कि ऑल ग्राफिक्स में 60 नहीं है, वरना लास्ट ईयर का Neo 6 था उसमें तो हमें भाई 90 FPS दे दिया था। होप सो इंडिया में लॉन्च होगा तो शायद से 90 FPS वाला सीन बाय डिफॉल्ट शायद से देखने मिल जाए, पर अभी के लिए मैं उस चीज को कमेंट नहीं करूंगा। बहुत ही तगड़े FPS मिल जाते हैं। TDM के अंदर मैंने गेम प्ले करके देखा, इरांगल के अंदर गेम प्ले करके देखा, उसके बाद में बूट कैंप पर भी हम लोग गए और वहां पर जो FPS का फ्लक्चुएशन था ना भाई काफी ज्यादा मैं कहूंगा सही तरीके से आता है, कोई ज्यादा मेजर हॉट ड्रॉप देखने नहीं मिला मुझे। 360 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग जो प्रॉपर तरीके से मस्त तरीके से काम करता है भाई, और जो जायरोस्कोप है इस फोन का सही निकल कर आ जाता है। 7 5G bands है, IP rating नहीं दी गई है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर आता है अनलॉक के लिए, जो प्रॉपर तरीके से मस्त में अनलॉक कर देता है। 6.7 इंचेस का डिस्प्ले मिलता है और ये चलता है भाई 120 हर्ट्ज की मस्त स्मूथ रिफ्रेश रेट के साथ में। और इसकी जो पीक ब्राइटनेस है ना भाई वो निकल कर आती है यहाँ पर 1300 नीट्स की। और ये इस बार भी डिस्प्ले में एक और प्लस पॉइंट है, ये E5 panel है, लास्ट जनरेशन E4 panel के साथ में आता है। HDR10 का प्लस का कंटेंट आप इसके अंदर आराम से रन कर सकते हो। और इस बार जो डिस्प्ले है वो 10 बिट वाला डिस्प्ले है भाई, तो मतलब 1 बिलियन कलर आप लोग इसके अंदर देख सकते हैं, मतलब आप अपना कंटेंट यहाँ पर आराम से एंजॉय कर सकते हो। जैसे मैंने कहा ये E5 panel है तो थोड़ा सा एनर्जी एफिशिएंट भी हो जाता है। बाकी रही बात ऑडियो को लेकर, तो 3.5 इंच का पोर्ट नहीं है और यहाँ पर डुअल स्टीरियो स्पीकर किस तरीके से वर्क कर रहा है वो सुन लो आप लोग। भाई इस सॉन्ग में जो ऋतिक रोशन ने जो डांस किया ना भाई, तो एक स्पीकर यहां पर है ईयरपीस के अंदर और एक बॉटम फायर है।
मचाता हूँ, आराम से मचाऊंगा। <laughs> बाकी स्पीकर में मचा है, मतलब मस्त स्पीकर मिलता है। ओरिजिन OS 3 के साथ में आता है, 8 GB RAM plus virtual 8 GB और ले सकते हो, और एंड्रॉइड 13 के लेटेस्ट सॉफ्टवेयर के साथ में आराम से मस्त में आपको मिल जाएगा। और इतना है कि ये फोन है ना इंडिया में फनटच OS के साथ में आएगा, ये तो श्योर है। ग्लोबली जब लॉन्च होगा ये फोन, यहाँ पर हमें ओरिजिन OS देखने नहीं मिलेगा। पर अगर इसके ओरिजिन OS को भी लेकर बताओ ना, तो यहाँ पर इसका जो एनिमेशन का जो काम है ना भाई, वो बहुत ज्यादा फ्लुइड चलता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ से कुछ खोलता हूँ और ये देखो कितना स्नैपी तरीके से गया है, मतलब भाग गया स्मूथ। अभी थोड़ा सा कैमरा में ना आपको बोलते हैं ना डिग्रेड देखने मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर कॉस्ट कटिंग हो चुकी है, ये बात आराम से समझ सकते हो। एक ही कैमरा काम का है 64 मेगापिक्सल का, जो सैमसंग का GW3 sensor है, जो लेटेस्ट सेंसर है, लास्ट ईयर से अच्छा खासा इंप्रूव कर दिया इन्होंने। और जो फ्रंट सेल्फी कैमरा है 16 मेगापिक्सल का है। बाकी आप पूछो कि ये दो कैमरा किस काम के हैं, क्योंकि एक यहाँ पर आता है और एक यहाँ पर है। तो यहाँ पर 2 MP का डेप्थ है और 2 MP का मैक्रो है। तो अल्ट्रा वाइड यहाँ से कट ऑफ हो चुका है। तो मैंने जो पहले जो मेरा Neo 7 का वीडियो था उसमें यही कहा था कि अल्ट्रा वाइड शायद से इंडिया में इस बार मिस देखने मिलेगा। होप मैं गलत हो जाऊं, मैं सच बोल रहा हूं मैं गलत हो जाऊं, बट जहां तक लगता है यही फोन है। बाकी OS वगैरह मिल जाता है। तो मुझे ना मेन कैमरा की जो फोटो सैंपल्स है ना लिटरली काफी अच्छे लगे, शार्पनेस थोड़ी सी ज्यादा बेटर लगी है। आप ऑब्जेक्ट्स में जब फोटो खींचते हो ना, जैसे कि मुझे यहाँ पर जो आउटपुट है वो लिटरली काफी ज्यादा स्नैपी लग रहा था। पोर्ट्रेट मोड्स हो गया, वहां पर भी एक थोड़ा सा जो वीवो वाला थोड़ा सा टच होता है ना जो वो निकल कर आ जाता है। सेल्फी भी यहाँ पर अच्छी तरीके से काम करती है, थोड़ी सी जैसे मैंने कहा एक्स्ट्रा डिटेलिंग आती है, बट थोड़ा सा जूम करोगे तो आपको थोड़ा सा मिस लगेगा। बट फिर भी मैं कहूंगा जो मेन कैमरा और सेल्फी कैमरा अच्छी तरीके से काम कर रहा है।
फ्रंट सेल्फी कैमरा है, यहाँ से आप लोग मैक्स 1080p 30 FPS की वीडियो ले सकते हो। तो भाई ये रिकॉर्डिंग है आपके मेन कैमरा से। बेसिकली यहाँ पर आप 4K eight 60 FPS में वीडियो ले सकते हो। स्टेबलाइजेशन वगैरह का भी आइडिया आपको लग जाएगा, पीछे कुछ तो गिरा। तो अब ये जो वीडियो रिकॉर्डिंग है 4K eight 30 FPS पर है और स्टेबलाइजेशन वगैरह भी किस तरीके से।
सो भाई एट the and क्या मेरा वर्डिक्ट है इस iQOO Neo 7 SE AKA Neo 7 को लेकर, तो भाई मैं अच्छा खासा एक्साइटेड हूँ इसकी पावर को लेकर, इसके डिस्प्ले को लेकर, ओवरऑल लुक भी मुझे पसंद है यहाँ पर। तो अब बात आती है यहाँ पर, अगर ये फोन इंडिया के अंदर अंडर 30,000 आ जाए तो भाई काफी ज्यादा किलर डील हो जाएगी। आपके हिसाब से क्या बेस्ट हो सकती है, एक बार कमेंट में मुझे जरूर बता देना भाई लोग आप लोग। बाकी अगर इस फोन का डिटेल गेमिंग रिव्यू देखना है ना, तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करके मेरे गेमिंग चैनल पे पहुंच जाओगे, तो वहां से आप जाके मस्त में चेकआउट कर सकते हो। बाकी वीडियो पसंद आई है Like Share Subscribe कर लेना। बाकी आप लोगों को भी काम होगा तो अभी आप लोग जा सकते हो। मिलेंगे और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो टेक केयर, टाटा, बाय बाय, जय हिंद।